I know कि आप लोगों ने वो big e को आज वो हिंदी वाली गाली दी होगी मेन इवेंट में <laughs> जो उन्होंने हरकत करी उसकी वजह से। Don't worry, मैं नहीं दूंगा। <laughs> So it's okay. Also raw के बारे में बात करने से पहले Slammy Awards की भी वीडियो आने वाली है 2021 की, जिसके लिए वोटिंग के लिए आप लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां पर जाकर आप वोट कर सकते हो। तो let's see कि इस बार रोमन रेंस कितने अवार्ड जीतेगा। <laughs> भाई ये मैं इसीलिए बोल रहा हूँ because if you remember 2017 में भी मैंने ऐसे किया था भाई, जब सारे अवार्ड रोमन रेंस को ही मिल गए थे। <laughs> Let's see कि 2021 में क्या सिनेरियो रहता है। तो गाइस, जो मैं चैंपियंस ऑफ the world में हूँ 3dxchetan, क्या केओटिक raw विटनेस किया आज भाई। मतलब कभी-कभी ऐसी raw अच्छी लगती है ना कि एक ही चीज को पूरा स्ट्रेच कर दिया पूरे मंडे नाइट raw में, because I liked how किस तरह से ये वाला, अ, पिच प्लान किया गया कि bobby lashley को भी फेटल फोर वे में ऐड कर देना चाहिए, यानी कि वो जो ट्रिपल थ्रेट होगा उसमें चार बंदे जुड़ जाएं चैंपियनशिप के लिए, because already काफ़ी कम बंदे लग रहे हैं चैंपियनशिप के लिए, है ना। Seth Rollins and Kevin Owens से वो बात नहीं बन रही, हमें एक और बंदा चाहिए ताकि big e के चांसेस हो जाए जीतने के बिल्कुल 25%। And you know I, I definitely support this idea. In fact like मैं तो चाह रहा था कि फिन बैलर, इनफैक्ट मैं ही नहीं बल्कि काफ़ी लोग चाह रहे थे कि फिन बैलर भी इस मिक्स में ऐड हो जाए, बट किस तरह से आज वो डेमियन प्रीस्ट के साथ टैग मैच में थे और ऑस्टिन थ्योरी ने जो उनका हाल करवाया भाई, वो तो इस मैच में दूर दूर तक नहीं दिखने वाले थे तो ऑब्वियसली। बट bobby lashley ने जो डिस्ट्रक्शन मचाया है पिछले कुछ हफ्तों में, I feel like he definitely deserved it. और जिस तरह से उन्होंने चैंपियनशिप हारी थी, उनका आना बनता था यार। देखो हम लोग कुछ आर्ग्यू नहीं कर सकते इसके अगेंस्ट, bobby lashley को भी एक मौका मिलना चाहिए। एंड I liked how किस तरह से एडम पियर्सन सोनी डेविल ने जो अपॉर्चुनिटी दी वो भी काफ़ी लेजिट थी कि हाँ भैया आप kevin owens, big e और seth rollins को अलग-अलग टाइम पे हरा दो तो हम आपको इंक्लूड कर देंगे। तो आज bobby lashley के लिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी थी, लेकिन तीन बड़े मैचेस, ओ भाई साहब, मतलब पहला जो मैच था, अ, kevin owens के साथ वो खैर उतना इंटरेस्टिंग था नहीं, बट उस मैच से ये रियलाइज हुआ कि kevin owens के सा-, पास शायद कोई प्लान है। वो बेसिकली थोड़ा bobby lashley को थकाना चाहते थे बट खुद भी नहीं थकना चाहते थे। एंड हर्ट लॉक में आने से पहले ही बंदे ने टैप आउट कर दिया। अबे थोड़ा पेन सह तो लेते थोड़ा, I think उन्हें पता चल गया था कि इन दी एंड मुझे हारना ही है और मेरे पास जो प्लान है उसको तो मैं एग्जीक्यूट करने ही वाला हूँ, क्योंकि जो पै-, प्लान आया seth rollins के मैच में वो प्लान आया। एंड I like how किस तरह से बैक स्टेज में भी इनके बीच केमिस्ट्री दिखाई दे रही थी कि seth rollins kevin owens एक साथ होने की कोशिश कर रहे थे कि हम मिलके bobby lashley को इस मैच में आने नहीं दे सकते। और वो मैच में भी दिखा जब seth rollins एंड lashley का मैच हो गया था अच्छा खासा, तो फिर kevin owens ने आके अटैक कर दिया किसको, seth rollins को, क्योंकि ऑफ कोर्स रूल यही है कि अब जिसको भी अटैक करोगे वो जीत जाएगा डिस्क्वालिफिकेशन से, और वही हुआ। bobby lashley की सिट्टी पिट्टी जो गुल हुई। बट अगेन मैं वही तो कहता हूँ, ये वाले जो रूल्स हैं ये हर कोई क्यों नहीं यूज करता है भाई। कितने अच्छे ये वाले रूल्स हैं, नंबर वन कंटेंडर या फिर ऐसे टाइप के जो मैचेस होते हैं इसमें अपने बंदे बिठा लो और उनको बोल दो कि भाई साहब मेरे को पीट देना, मैं जीत जाऊंगा बस, और क्या चाहिए इससे ज्यादा। बट फिर ये भी तो है एडम पियर्स और सोनिया डेविल की पंचायत भी तो है, वो आए फिर पीछे से कह रहे नहीं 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 अब हम इसको ना नो डिस्क्वालिफिकेशन जैसा कर देंगे। ठीक है भैया, bobby lashley को तुम्हें फिर ऐड करना ही है तो फिर मैच में क्यों डाला है? पहले ही बोल देते कि नहीं हमें तो lashley को डालना ही डालना है, तुम जबरदस्ती की raw को खींच रहे हो हैं। फिर क्या था, seth rollins हार गए आराम से, बस एक ही बंदा बचा था जिससे होप थी, वो था big e. और <laughs> लाइक इस हंसी का गलत मतलब मत समझना, बट big e के पास क्या अच्छा मौका था, because Kevin Owens and Seth Rollins आके बजाने लग गए थे lashley को ताकि तीनों मिलके हरा सके, बट नहीं, big e को लगा नहीं मैं तो अच्छाई की मूरत हूं, मैं बचाऊंगा अपने lashley को, अपने अपोनेंट को, ताकि वो मेरे ही मैच में आ सके। ऑफ कोर्स big e की थिंकिंग ये थी कि वो अकेले हरा सकते हैं bobby lashley को, बट कहाँ यार, एमवीपी ने जो डंडा मार के उनके सपनों को तोड़ा है ना, और lashley को जो इस मैच में जोड़ा है, I think it was the perfect ending to this Monday Night Raw. I like this show to be honest, specially because of this match. अभी डे वन के लिए ऑलरेडी एक और ब्लॉकबस्टर मैच जो था उसमें एक और ब्लॉकबस्टरनेस ऐड हो चुकी है। अब now it is Owens versus Rollins versus Lashley versus Big E. And I don't know about you guys, but for some reason Lashley का ऐड होना मेरे को कहीं ना कहीं इंटरेस्टिंग लगा, और जिस तरह से ऐड हुआ वो जो पूरी स्टोरी लाइन थी वो भी इंटरेस्टिंग थी यार। वो वाला भी अच्छा पार्ट था जब seth rollins को आइडिया समझ में आया कि ओ मेरे को इसीलिए पीटा ताकि मैं डिस्क्वालीफाई होके जीत सकूं, नाइस। <laughs> वो वाला भी अच्छा पार्ट था। और एज सच जो स्पेशल मोमेंट्स आए बेसिकली, हाँ एक एज वर्सेस Miz की तरफ से सेगमेंट आया था, वो जो बातचीत फिर से देखने को मिली थी, बट इस बार थोड़ा बातचीत से ज़्यादा बात आगे बढ़ गई जब Miz ने पानी या दारू या जो भी पी रहे थे वो एज के मुंह पे फेंक के मारा, बट एज ने स्पीयर जो मारने की कोशिश करी, लेकिन Miz जो मरीज को बीच में लेके आए, मरीज को गुस्सा आया, जो कि आना भी था यार, मतलब मरीज एक मदर है, एंड अब मरीज को पता चल रहा होगा कि यार उस टाइम पे मैंने Miz से शादी करके कहीं गलती तो नहीं कर ली यार, ये क्या बंदा है, खुद तो डांसिंग विद द स्टार्स में जाके पता नहीं क्या क्या जिन विन बन के आ रहा है और यहाँ आके मेरे को स्पीयर पड़वाने की कोशिश कर रहा है। तो I think वो समझ गई और जो चांटा मारा है, आय हाय हाय मजा ही आ गया। You see, पता है ना Miz ने कितनों के दिल तोड़े थे जैसे ही पता चला कि Miz ने मरीज से शादी कर रखी है। तो आज I think वो अच्छी चीज़ देखने को मिली, बट इससे शायद मेरे को ये भी पता चल गया कि मरीज अभी टीवी पर नहीं दिखाई देंगी Miz के साथ, तो इसलिए जो हम लोग सपने बुन रहे थे Miz and Maryse versus Beth Phoenix and Edge, yes वो सपने ही रह जाएंगे और वो सपने टूट जाएंगे। बेकी वर्सेस लिव का सेगमेंट भी अच्छा लगा था। पहली बात तो लिंच के कपड़े भाई क्या था वो <laughs> बट अच्छा था, जो भी था अच्छा था। कभी कभी जब चीज़ समझ ना आए तो समझ लेना बंदा कुछ अच्छा कर गया है। तो बेकी लिंच के केस में आज यही था। और जो ठोका है लिव मॉर्गन को, पता नहीं डे वन में लड़ने लायक छोड़ा भी है या नहीं, क्योंकि I don't think so कि लिव मॉर्गन को ऐसी पिटाई की आदत है। बट हाँ ओवरऑल जो आज की raw थी उसमें मेन चीजें सिर्फ यही लगी थी मेरे को, और आई थिंक इन्होंने ही इंटरेस्टिंग पार्ट बना दिया था। बाकी तो बियांका एंड डू ड्रॉप की भी अच्छी राइवलरी चल रही है। बाय the way do drop के बारे में आप कोई क्यों कुछ नहीं बोल रहा है? जब डू ड्रॉप हारने लग गई थी स्टार्टिंग में, जब डेब्यू हुआ था और ईवा मरी के साथ आ रही थी, तब तो बहुत लोग कह रहे थे ओ my god you do you even know who Doudrop is. अभी वो फॉर्मर स्मैकडाउन वुमेन्स चैंपियन के साथ एक सिंगल्स राइवलरी में मंडे नाइट रॉक में, तो अभी अभी सब शांत क्यों? I don't understand this philosophy. But anyways I am not that interested, but I am just saying कि जो भी डू ड्रॉप के उस टाइम पे उतनी रखवाली कर रहे थे, अब क्या हो गया? ओ भाई ओटिस के फैंस कितने खुश हुए होंगे यार, ओटिस ने आज रिडल को हराया, that has to be the shocker of the year. And मुझे ये चीज समझ में नहीं आई बैक स्टेज में रैंडी ऑर्टन ने ओटिस की इतनी तारीफ क्यों करी। मतलब इट्स नॉट लाइक कि मैं जल रहा हूँ ओटिस से, ओके प्लीज कमेंट में ये मत लिखना, बट इट इज जस्ट कि रैंडी ऑर्टन को कैसे पता कि ओटिस इतना बड़ा क्रिएचर है, इतनी तारीफ करने लायक है। आई हैव नो आइडिया। और वो शायद दिखा भी दिया आज रिडल को हरा के। अमेजिंग यार, अमेजिंग। अभी शायद जिनको समझ में नहीं आ रहा होगा कि भाई ओटिस की इतनी तारीफ क्यों होती है, देख लिया आज, this is the real Otis power. Anyways आज की raw को लाइक आई थिंक पर्सनली मैं कहूंगा आई वुड से कि इट वाज इंटरेस्टिंग, अमेजिंग। और डे वन के लिए चैंपियनशिप के लिए मैं कहूंगा कि बहुत अच्छा बिल्ड रहा है अब तक क्या। तो ये अपने भी थॉट्स बताना लिख के कमेंट्स में, साथ ही साथ Slammy Awards के लिए वोट करना मत भूलना, लिंक रहेगा डिस्क्रिप्शन में। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक करो, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो।
Wrestling फैंस को पास बुलाया, मीठे शब्दों से सबका दिल था चुराया, अपने नाम का सच टर्म था बनाया, दो लाख का इसने परिवार था जुटाया। पर समय की मार है ये मेहनत की हार है, ये खुद को बदलना तो मेरे शब्दों के विचार है। अफसोस है कि आज सबने इसको भुलाया, फ्राइडेज को इसने आर के ओ था लगाया, फ्राइडेज को इसने आर के ओ था लगाया।